बीएससी प्रथम वर्ष की छात्राओं को आज मैं नरेश मेहता की एक कहानी जो डायरी की शैली में लिखी गई है, तिष्यरक्षिता की कहानी के रूप में पढ़ाऊँगी। इससे पूर्व कि हम तिष्यरक्षिता की चर्चा करें, नरेश मेहता जो इस डायरी के कहानी के लेखक हैं, उनका संक्षेप में हम परिचय जानेंगे। मैं डॉक्टर विनीता कौशिक, सह आचार्य हिंदी, जानकी देवी बजाज राजकीय कन्या महाविद्यालय, कोटा। नरेश मेहता का जन्म 1922 में हुआ और देहावसान 2000 में हो गया। नरेश मेहता अज्ञेय द्वारा संपादित दूसरा जो सप्तक था उसके प्रमुख कवि रहे। काशी हिंदू विश्वविद्यालय में उनकी शिक्षा हुई और उसके बाद उन्होंने आकाशवाणी के कई केंद्रों पर काम किया, लेकिन लेखन के प्रति उनका जो झुकाव था, जो रुझान था, उसके कारण उन्होंने शीघ्र ही अपनी नौकरी से अवकाश ले लिया। नरेश मेहता का रचना संसार बहुत विपुल है। उनकी प्रमुख कृतियाँ काव्य में यदि देखें तो वन पाखी सुना, बोलने दो चीड़ को, मेरा समर्पित एकांत, उत्सवा, तुम मेरा मौन हो, अरण्या, आखिर समुद्र से तात्पर्य, पिछले दिनों नंगे पैर, देखना एक दिन आदि हैं। खंड काव्य संशय की एक रात, महाप्रस्थान, प्रवाद पर्व, प्रार्थना पुरुष, शबरी, चैत्या इत्यादि हैं। और उपन्यास हैं डूबते मस्तूल, यह पथबंधु था, धूमकेतु, एक प्रतिश्रुति, नदी यशस्वी है, दो एकांत, प्रथम फाल्गुन, उत्तर कथा दो खंडों में, कहानी संग्रह हैं, एक समर्पित महिला, जलसाघर और अन्य कहानियाँ आदि। नाटक हैं सुबह के घंटे, पिछली रात की बर्फ़, सनोवर की फूल आदि।
इसके साथ ही इन्होंने समीक्षा भी की है। काव्य का वैष्णव व्यक्तित्व, मुक्तिबोध, एक अवधूत कविता, शब्द पुरुष अज्ञेय, काव्यात्मकता का दितकाल आदि। और इसके साथ ही यात्रा, संस्मरण और संपादन कार्य भी इन्होंने किया है। तो नरेश मेहता का जो लेखन है, इतनी विपुल संपदा के रूप में हमारे सामने है और इसके लिए उन्हें मध्य प्रदेश शासन से सम्मान प्राप्त हुआ, सारस्वत सम्मान, मध्य प्रदेश शिखर सम्मान, उत्तर प्रदेश शासन संस्थान सम्मान, उत्तर प्रदेश का भारत भारती सम्मान, केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार आदि अनेकों पुरस्कार प्राप्त हुए। भारतीय इतिहास और संस्कृति का उन्हें बड़ा गहरा ज्ञान था और इसलिए उनके काव्य में मिथकों का बड़ा सार्थक प्रयोग मिलता है। उन्होंने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय भाग भी लिया था। तिष्यरक्षिता की डायरी हमारे सामान्य हिंदी के पाठ्यक्रम में है। सम्राट अशोक को हम सभी ने पढ़ा है, उनके बारे में हम सभी काफ़ी कुछ जानते हैं। तिष्यरक्षिता की डायरी एक डायरी का स्मरण दिलाती है। डायरी एक विधा है, जैसे रिपोर्ताज हमने पढ़ा, एकांकी पढ़ते हैं, उसी प्रकार से डायरी भी एक लेखन शैली में आती है। यहाँ मैं स्पष्ट कर दूँ कि तिष्यरक्षिता की डायरी एक शैली के रूप में लेखक ने अपनाई है। मूलतः यह एक कहानी ही है। आधुनिक युग गद्य लेखन की नवीन शैली में निरंतर आगे बढ़ रहा है। जहाँ समय का अभाव है तो छोटी-छोटी कथाएँ, प्रसंग, संस्मरण, रिपोर्ताज के रूप में लिखा जा रहा है। वहीं डायरी भी नव्यतम गद्य विधा है, जिसे पश्चिम से आई मान सकते हैं। डायरी लेखक का निजी दस्तावेज होता है। उनमें उसे अपनी त्रुटियों का आत्मावलोकन करने का अवसर भी मिलता है। डायरी व्यक्ति की निजता लिए हुए होती है। मूलतः वह अपने लिए ही डायरी लिखता है। प्रकाशन का विचार उसे उस समय नहीं रहता।
उदाहरण के लिए देखें तो एक साहित्यिक की डायरी मुक्तिबोध ने लिखी है और लेखक के बड़े मौलिक विचार उसमें हमें मिलते हैं। तो कहा जा सकता है कि डायरी में प्रमुख रूप से जो तत्व है, वह तत्व हमें यहाँ भी दिखाई देगा, वह है प्रामाणिकता, आंतरिकता, कलात्मक अभिव्यक्ति के प्रति। ये ज़रूरी नहीं है कि वह सचेत हो। जो भी डायरी लिखेगा वो ज़रूरी नहीं है कि उसके अंदर बड़ी कलात्मक अभिव्यक्ति करे, क्योंकि उसके अंदर संपूर्ण निजता है उसकी। तो शैली की विविधता हम अवश्य देख सकते हैं कि वो अपने हिसाब से उसको लिखेगा, अपना जो चिंतन की जो प्रवाह है उसके साथ लिखेगा, तो उसकी अपनी एक मौलिकता उसमें अवश्य होगी। तो डायरी में लेखक के उस समय के विचारों को, भावों को, क्रिया प्रतिक्रियाओं को बड़ी सूक्ष्मता से समझा जा सकता है। इसीलिए नरेश मेहता जी ने तिष्यरक्षिता की यह जो कहानी है, इसको डायरी की शैली में लिखने का प्रयास किया है। यह मैंने आपको आरंभ में बता दिया है, इसीलिए बताया है कि डायरी की जो शैली है उसके प्रमुख तत्व हैं कि वह उस पात्र विशेष की जो उसे लिख रहा है, उसमें उसके मनोभावों को, उसके विचारों को, उसकी क्रिया प्रतिक्रियाओं को हम सूक्ष्मता के साथ में समझ सकते हैं। अब हम यदि देखें इतिहास में, थोड़ा इतिहास की ओर हमें अवश्य जाना ही होगा। सम्राट अशोक की पाँच पत्नियाँ थीं। देवी, कौरवा की, पद्मावती, असंधिमित्रा और पांचवी तिष्यरक्षिता। पाली साहित्य में तिष्यरक्षिता का तिस्स रखा की दंत कथाओं में हम पढ़ सकते हैं। आपने वंशावली के क्रम के अनुसार बौद्ध ग्रंथ के नाम सुने होंगे, महावंश और दिव्यावदान। इनमें तिष्यरक्षिता का नाम क्योंकि पाली साहित्य में लिखे गए, पाली भाषा में लिखे गए, इसलिए तिस्स रखा इनका नाम वहाँ पर पढ़ने में आता है।
अति कामुक थी वह। वास्तव में देखा जाए, जो हमें पढ़ने में आता है, वह यह कि असंधिमित्रा जो इनकी पत्नी थी अशोक की, सम्राट अशोक की, उनकी ये परिचारिका थी, सुंदर बहुत थी और उसके सौंदर्य पर अशोक की दृष्टि ने ही उसे मौर्य सम्राट के रनिवास में स्थान दिया था। पद्मावती रानी जो थी इनकी, उसका पुत्र था कुणाल। यह अशोक के अन्य पुत्रों की तुलना में बड़ा कुशाग्र था और हम जानते हैं कि महेंद्र और संघमित्रा भी इनके पुत्र और पुत्री थे, तीवर और जालोक भी थे, लेकिन महेंद्र और संघमित्रा ने बौद्ध धर्म का प्रचार किया था। लेकिन अशोक ने मन ही मन में कुणाल की तीव्रता, कुशाग्रता को देखते हुए उसे अपना उत्तराधिकारी अपने मन के अंदर मान रखा था। कुणाल का अर्थ ही होता है सुंदर नेत्रों वाला। तो कुणाल के नेत्र वास्तव में बहुत सुंदर थे। अब यदि हम इतिहास पढ़ते हैं तो इतिहास से हमें क्या शिक्षा मिलती है, ये देखें। इतिहास किसी भी विषय को अथवा घटना को तथ्यात्मक दृष्टि से देखता है, इसके अलावा उसके पास में दृष्टि नहीं होती। जनसामान्य की बात करें, लोकोपवाद की बात करें, तो इस प्रकार की तिष्यरक्षिता वाली जो घटनाएँ हैं उनको वो कलंक ही मानकर चलते हैं। लेकिन एक साहित्यकार संवेदनशील दृष्टि से किसी भी विषय और पात्रों का मूल्यांकन करता है। यही कारण है कि साहित्य में तिष्यरक्षिता का बड़ी सदाशयता के साथ अन्य लेखकों ने भी अपनी दृष्टि डालकर लिखने का प्रयास किया है, जिसमें हम एकांक की विधा में चारुमित्रा देखते हैं, पढ़ते हैं, रामकुमार वर्मा की रचना चारुमित्रा एकांकी। इसी प्रकार जयशंकर प्रसाद ने अशोक कहानी लिखी, उसमें भी इसी प्रकार से तिष्यरक्षिता का जो चरित्र है वो पाठकों के सम्मुख रखा, बहुत सारे प्रश्न रखे।
वहीं श्री नरेश मेहता जी ने डायरी की शैली में तिष्यरक्षिता की कहानी को बखूबी हमारे सम्मुख रखा। यह देखा जाए तो इनकी सर्वप्रथम जो कहानी संग्रह था, नरेश मेहता जी का प्रथम कहानी संग्रह था, उन्नीस सौ बासठ में छपा था, तथापि के नाम से। उसमें ये डायरी की शैली में लिखी गई कहानी तिष्यरक्षिता के चरित्र को हम पढ़ेंगे, इसका पाठ करेंगे, तब हम बखूबी जान पाएँगे कि मनोवैज्ञानिक तरीके से मेहता जी ने किस प्रकार इस कहानी को डायरी की शैली में रचा है। एक छोटा सा इसमें मैं संक्षेप में इस कहानी को आपके सम्मुख रखना चाहूँगी, जिससे कि जब हम कहानी पढ़ें तब आपके सामने वो सारी स्थिति हो। मैंने बताया आपको कि तिष्यरक्षिता अशोक के युवा पुत्र कुणाल पर मोहित हो गई और उसने कुणाल से प्रणय निवेदन किया। प्रणय निवेदन कुणाल ने अस्वीकार कर दिया क्योंकि वह विवाहित था, अपनी पत्नी के प्रति अनुरक्त था। लेकिन तिष्यरक्षिता को जब अपने प्रणय में सफलता नहीं मिली तो उसने कुणाल पर यह आरोप लगाया कि कुणाल ने उसके शील को भंग करने का प्रयास किया है। सम्राट अशोक ने कुणाल के इस कार्य को बहुत गलत समझा और तिष्यरक्षिता के कहने से कुणाल के नेत्र निकलवाने की सजा दिलवा दी। कुणाल ने यह दंड स्वीकार कर लिया, किंतु बाद में अशोक के समक्ष सारा भेद प्रकट हुआ और उन्होंने तिष्यरक्षिता को गंगा तट पर जलाने की सजा दी। यह सजा किस तरह दी गई, इसका आभास रचना के अंत में नयन तारा द्वारा लिखी डायरी से मिलता है। तो इस रचना में नरेश मेहता जी ने तिष्यरक्षिता के मन के द्वंद्व को चित्रित किया है। तिष्यरक्षिता का यौवन उसकी सबसे बड़ी कमजोरी है, उसका कोई उपचार वृद्ध सम्राट अशोक के पास नहीं है। तिष्यरक्षिता से उनका विवाह एक तरह से तिष्यरक्षिता के प्रति अन्याय ही था। हम प्रायः प्रेमचंद जी के उपन्यास में भी इस प्रकार के अनमेल विवाह की प्रसंग पढ़ते हैं, जहाँ पर किसी वृद्ध से किसी नव युवती का विवाह होता है, लेकिन वह संतुष्ट नहीं रह पाती है। और इस प्रकार की जो स्थिति है वह यहाँ पर तिष्यरक्षिता के साथ भी घटित हो रही है। तो बहुत गहराई से यदि देखा जाए तो बहुत सी बातें यहाँ पर सामने आती हैं। एक तो कुणाल की चारित्रिक दृढ़ता हमारे सामने आती है, तिष्यरक्षिता की कामुकता सामने आती है, जहाँ वह अपने यौवन को पराजित हुआ समझती है। और यही नहीं, प्रेम जहाँ राग है वहाँ किस प्रकार से द्वेष बन जाता है, किस प्रकार से राग द्वेष में परिवर्तित हो जाता है। ऐसा द्वेष कि उस आक्रोश के अंदर कि जो उसने चाहा वो नहीं मिला, तब उसने कुणाल की आँखें निकलवा दी। यह आक्रोश था, यह उस राग के प्रति द्वेष था जो उसे प्राप्त नहीं हुआ तो उसने उसके साथ में इस प्रकार का आक्रोश प्रस्तुत किया। तो ये एक बड़ी मनोवैज्ञानिक रचना भी है जो तिष्यरक्षिता के माध्यम से नारी हृदय की गहराइयों को समझने के लिए हमें एक पात्र के रूप में सामने आती है। तो नरेश मेहता ने बहुत ही सुंदर तरीके से इस कहानी को डायरी की शैली में लिखा है। हम आज इसका ये पाठ पढ़ेंगे, आरंभ करेंगे तिष्यरक्षिता की डायरी। यह डायरी तिब्बत के एक बौद्ध मठ से अपनी पिछली तिब्बत यात्रा में मुझे प्राप्त हुई।
मैं, मैंने इसका मात्र संपादन किया है। इसकी प्रति अत्यंत जीर्ण क्षीण हो गई है। इसे पढ़ने का काम मेरे एक बौद्ध भाषा विज्ञ मित्र ने किया है। लेखक ने यहाँ से इसकी, इसका आरंभ किया है। लेखक आरंभ में लिखते हैं, पाटलिपुत्र राजभवन, वैशाख पूर्णिमा मध्यरात्रि। वैशाख का महीना हम सब जानते हैं, गर्मी का महीना है। अगर मैं कहूँ हमारे कैलेंडर के हिसाब से तो मई का महीना समझिए आप। आज अब लौटना हुआ है धर्मराजिकोत्सव से। ये इन्होंने इन तीन बिंदुओं के माध्यम से हमें आगे की जो विस्तार है उसको बताने का प्रयास किया है कि पाटलिपुत्र राजभवन और समय वातावरण कैसा, वैशाख पूर्णिमा की मध्य रात्रि और एक धर्मराजिकोत्सव हुआ है, एक उत्सव हुआ है जो धर्म से संबंधित है और उससे अब लौटना हुआ है। उस समय क्या कुछ है। नयनतारा दासी ही नहीं है बल्कि मित्र है। कितना शीतल सुगंधित जल था, स्नान में कितना सुख मिला। आज दिन भर लू चलती रही। मेघ घिरने की ऋतु आ चली है। आज की यह क्षीण गंगा तब इसी गवाक्ष के नीचे प्रवाहेगी। गवाक्ष अर्थात झरोखे, आप जानते हैं वेंटिलेटर, तो गवाक्ष मतलब झरोखे। तो लेखक क्या कह रहा है, मेघ गिरने की ऋतु आ चली है। आज यह क्षीण, क्षीण मतलब जो बहुत ही जिसका तल, गंगा का जो तल है वह बहुत ऊँचा नहीं उठा हुआ है, वह क्षीणता को प्राप्त है, क्षीणता को प्राप्त है, धीमी गति से चल रहा है, वेगवान नहीं है बहुत। तो लेकिन जब यह प्रवाहेगी, जब ये उन्नत होगी, तब इस गवाक्ष के नीचे से इसका जल प्रवाहित होगा। अब जाकर वातास थोड़ी शीतल है। वातास हवा, वायु, शीतल वायु का कुछ झोंका लगा है। हवा में पके आमों की कैसी मादक गंध घुली है। क्योंकि गर्मी का मौसम है और आम वृक्ष पर पकने के लिए अभी हैं, इसलिए आम की कैसी मादक गंध घुली है, धर्मराजिकोत्सव आज जाकर कहीं शेष हुआ। सप्ताह तक पाटलिपुत्र चषक की भांति उफनता रहा। चषक कहते हैं एक पात्र को जिसमें मदिरा पान भी किया जाता है। तो वो कहते हैं सप्ताह तक पाटलिपुत्र चषक की भांति उफनता रहा, अर्थात लोगों का आवागमन अधिक मात्रा में रहा। आर्यपुत्र अत्यंत संतुष्ट हैं। बहुत थक गई हूँ, संभवतः इसीलिए नींद नहीं आ रही है। एक सप्ताह के इस आयोजन ने तो एकदम ही थका डाला है। सूर्योदय से सूर्यास्त तक छत्र चामर के नीचे मर्यादित बैठे रहने से बड़ा कोई दुख नहीं, लेकिन यह दुख ही कितना मादक तथा आकर्षक है। चारों ओर का जयकार आपको विस्तार देता है और राज्यसान दैदीप्यमान एकनिष्ठता, देश विदेश के विनम्र होते हुए राजमुकुट, बलाधिकृतों के विद्युत फल के समर्पित खड्ग, रत्नों और वस्त्रों के असंख्य थाल और विभिन्न दास दासियां, लगता है पृथ्वी दासी बनकर समर्पित है। लोगों को विनय ही शोभा देती है और आपको उस विनय को स्वीकार करना आज का धर्मराजिकोत्सव का आयोजन अद्वितीय था, क्योंकि एक महान मौर्य सम्राट ने बौद्ध प्रव्रज्या ली। प्रव्रज्या अर्थात वह अब इस जो सांसारिकता है उसको त्याग चुके हैं और उन्होंने बौद्ध धर्म ग्रहण कर वह संन्यास धारण कर चुके हैं। क्योंकि एक महान मौर्य सम्राट ने बौद्ध प्रव्रज्या ली। आज समस्त मौर्य सम्राट साम्राज्य में चौरासी हजार धर्मराजिकों स्तूपों की स्थापना की गई। सिंह ध्वज रोपे गए, जिन पर देवानाम प्रिय के अनुसंयान अर्थात उपदेश खुदे हुए हैं। आज उपरांत मौर्य सम्राट महाराज अशोक प्रियदर्शी अशोक कहे जाएँगे। संभवतः मैं भी उन्हें अब आर्यपुत्र नहीं कह पाऊँगी।
इसलिए तिष्यरक्षिता आज से पतिहीन पत्नी, सम्राटहीन पट्टमहिषी पट्टमहिषी पटरानी मानी जाएगी, क्योंकि भिक्षु तो संबंधहीन होते हैं, क्योंकि सम्राट अशोक अब एक भिक्षु हो गए हैं, इसीलिए वह यह बात इसमें लिख रही है कि क्योंकि भिक्षु तो संबंधहीन होते हैं, क्या मैं भिक्षुणी हो सकूँगी? वृद्धापकाल काषाय में सुंदर लगता है, अर्थात वृद्धावस्था काषाय अर्थात भगवा वस्त्र, वलकल वस्त्र उसी में सुंदर लगता है, लेकिन यौवन तो नहीं ना। आर्यपुत्र काषाय धार चुके, लेकिन क्या तिष्यरक्षिता ऐसा कर सकती है? क्या उसके कांचन तन पर स्वयं काषाय सुलग न उठेगा? और क्यों, किस प्रयोजन के लिए? प्रश्न देती है कि उसकी जो आयु है, उस आयु और उसके यौवन और उसके सौंदर्य के ऊपर अब चूंकि उसके पति ने बौद्ध धर्म स्वीकार करके वो भिक्षु बन गए हैं, तो क्या उनकी पत्नी भी इसी प्रकार उस वस्त्र को धारण कर पाएगी? क्या वह भी भिक्षुणी बन पाएगी इस आयु में, इस यौवन में? यह प्रश्न सामने रखते हैं। चारों ओर कितनी शांति है। गवाक्ष के बाहर विशाखा चांदनी कैसे हौले हौले बरस रही है। आकाश में चांदनी में स्फटिक लग रहा है। स्फटिक एक पत्थर है जो कि पारदर्शी सफ़ेद होता है और चांदनी का सा हमें देखने में चांदनी जैसे प्रकाशित होती है उसी प्रकार से दिखाई देता है। आकाश में चांदनी में स्फटिक लग रहा है। पट्ट महिषी होने पर भी सहज पत्नी के सुख से वंचित। संभवतः कोई भी सब कुछ प्राप्त नहीं कर सकता है। हमें चुनना होता है, हम यह हम पर निर्भर करता है कि हम क्या चुनते हैं। इस उत्सव के लिए यूनान और मिस्र ने विशेष रूप से अपने राजवंशी शिष्टमंडल भेजे। अन्य पड़ोसी राष्ट्रों ने भी अपने आमात्य, राजदूत आदि भेजकर मैत्री प्रदर्शित की। कलिंग का राजकुमार नील रत्न भी उपस्थित था। उसे देखकर मोह होता था, होता है, उसे देखकर मोह होता है।
लगता है कलिंग बहुत सुंदर प्रदेश है। सुना है उसका सिंधु तट बड़ा ही रमणीक है। कभी जाना चाहती हूँ। नील रत्न कितना सरल है, उसे किंचित भी राजसी गरिमा नहीं आती। अपने हाथ के मयूर पंख से कितना बरजती रही कि साम्राज्ञों को घूरा नहीं जाता, किसी सीमा तक मूर्ख भी है। हंसता है तो लगता है कि जैसे एकांत सिंधु जल हंस रहा हो। पाटलिपुत्र के वैभव की आज पराकाष्ठा थी। नगर और आकाश अभी भी आलोकित हैं। कितने तोरण द्वार, वंदनवार, मनोरंजन आदि आयोजित थे। मार्ग की दोनों ओर दर्शनार्थी प्रजा की पंक्तियाँ, गगनभेदी जयकार, रथ पर लौटते हुए आज सहसा ध्यान आया कि यह जयकार किसकी की जा रही है? क्या उस सम्राट की जो कि भिक्षु हो गया, या साम्राज्ञी की जो कि अभी भी पट्टमहिषी है? प्रश्न देते हैं कि वो वास्तव में पट्टमहिषी है, किस प्रकार की पट्टमहिषी है, साम्राज्ञी किस प्रकार की है वह? सम्राट के पास त्यागने को कितनी वस्तुएँ थीं? साम्राज्य, पत्नी, परिवार, युद्ध, दास, दासियाँ, हिंसा। इस त्याग की जय जयकार न होगी तो किसकी होगी? मैं क्या त्यागती? यह वृद्ध पति था, सो उसने ही त्याग दिया। और त्याग वृद्धापकाल को ही शोभता है। यहाँ पर पुनः एक मन की जो एक बात है वह सामने आ रही है कि वह त्यागती तो क्या त्यागती, उसके पास तो एक वृद्ध पति है जिसने कि पूरा साम्राज्य भी त्याग दिया है, जिसने सब दास दासियों का त्याग कर दिया है, जिसने पूरी हिंसा त्याग दी है और अपनी सब पत्नी पत्नियों को भी त्याग दिया है। आज आठ बरस हुए विवाह को। तिष्यरक्षिता के साथ अशोक के विवाह को आठ बरस हुए हैं। आज आठ बरस हुए विवाह को। क्या इसे छोड़ देने को वृद्धापकाल में विवाह लाए थे? प्रश्न है हम सबके सामने।
तिष्यरक्षिता के चरित्र को लेखक अपने इन प्रश्नों के माध्यम से हमारे मन में उठाकर एक विचार जो तिष्यरक्षिता के बारे में जो लोक के माध्यम से निरंतर चला आ रहा कलंक है, उसके लिए हमारे सम्मुख रखते हैं कि आज आठ बरस हुए विवाह को, क्या इसे छोड़ देने को वृद्धापकाल में विवाह लाए थे? एक दिन भी तो हम पति पत्नी की भांति नहीं रहे। लेकिन आज सब बातों पर सोच करना व्यर्थ है। निद्रा नहीं आ रही है। कानों में उत्सव की ध्वनियाँ जैसे भर गई हैं। दृश्य और लोग आँखों में तिर रहे हैं। झझरी के पास पार नयन तारा कितनी निश्चिंत सो रही है। कोई कामना नहीं, कोई महत्वाकांक्षा नहीं, सबसे हीन, इसीलिए नयन तारा के लिए रात्रि नींद है और दिन दिन है। अभी मुझे स्वर मंडल पर विहाग सुनाकर गई। समझी मैं सो गई और आप भी जाकर सो गई, सब सो गए हैं, दीर्घाएँ तथा भित्तियाँ तक सो रही हैं। केवल गवाक्ष वाला दीपाधार ही आलोकित है। बाहर निर्मल एकांत प्रशस्त है। नीचे कहीं दूर पहलुओं पर सावधान चौंका जाता है। गंगा की क्षीण धारा में कोई बालू भरी नौका काशी की ओर जा रही है। मछुआ कितना तन्मय गान कर रहा है। संभवतः उसकी युवती पत्नी मस्तूल के खंबे से सटी, मस्तूल पतवार का जो खंबा है उससे सटी, खंबे से सटी अपने पति के संगीत में डूबी होगी और पति की सांचें ढली देह के लिए आकुल भी, ओ कुणाल, मेरे प्रेम को तुमने अभिगमन कर तिरस्कृत किया। क्यों किया? मैं तुम्हारे पिता की पत्नी अवश्य हूँ, लेकिन तुम्हारी माता तो नहीं। तुम मुझे अपनी ही दृष्टि में गिरा देना चाहते थे, लेकिन क्यों? कहीं तुम्हें अपनी सुंदर आँखों पर गर्व तो नहीं? तुम धर्मराजिकोत्सव में आए हो, लेकिन भूल कर भी मेरे भवन नहीं आए। परसों महाराज के सम्मान में मैंने भोज दिया, उसमें भी तुम सम्मिलित नहीं हुए। अपनी पत्नी कांचन माला को भी नहीं आने दिया। क्यों? एक बार ही आते तुम देखते कि वो मेरे पति के पुत्र, मेरे प्रेमी।
तुम्हारे पिता की पत्नी, तुम्हारी प्रेमिका, तिष्यरक्षिता अनुक्षण तुम्हें स्मरण करती है। जानते हो कुणाल, मेरी इन बाहुओं में बंधने के लिए यूनान के सम्राट तक लालायित हो सकते हैं। एक संकेत में साम्राज्यों का उत्थान पतन कर सकती हूँ। तुम्हें किस बात का गर्व है? युवराज होने का? कुणाल पक्षी की भांति नयन पा जाने का दर्प है? मैंने तुमसे याचना की और तुम मेरा तिरस्कार कर सके इस बात का घमंड है। तो कुणाल, तुम भी याद रखना कि तुमने तिष्यरक्षिता का तिरस्कार किया था। जाओ, तक्षशिला जाओ, प्रशासक बनकर रहो, देखती हूँ कितने दिनों तक। मैं या तो कामना करती नहीं हूँ और कामना करने के बाद पराजित होना नहीं जानती। मैं अशोक नहीं कि क्षमा, करुणा, अहिंसा में दीक्षित हो जाऊँ। यदि तुम मुझे प्राप्य न हो सको तो किसी अन्य के भी न हो पाओगे। कुणाल, मैं फिर कहती हूँ कि आ जाओ, बस एक बार अपने उन कुणाल नयनों से मुझे एक प्रेमी की भांति निहार लो। मैं इतनी सुंदर आँखों वाला पुत्र नहीं, प्रेमी चाहती हूँ। मैं नहीं जानती कि मेरी इस वांछा का क्या होगा। कल यूनान के शिष्टमंडल ने भोज दिया है। महाराज की इच्छानुसार ही भोज में केवल दो मोर और एक हिरण ही होंगे। महाराज इसीलिए पूर्ण अहिंसा के पक्षपाती नहीं हैं, वे तो केवल विहिंसा चाहते हैं। इस बार पशुओं का समाज प्रदर्शन भी फीका ही रहा। धर्म की भी सीमा होगी। क्या महाराज इसको नहीं समझते? क्या स्वर्गीय सम्राट चंद्रगुप्त और बिंदुसार के साम्राज्य का यही होना था? आश्चर्य नहीं कि महाराज किसी दिन साम्राज्य की, आश्चर्य नहीं कि महाराज किसी दिन साम्राज्य ही विहारों की सेवा के लिए दे दें। लेकिन आज तो नहीं दे रहे ना। सप्तर्षि डूबने ही वाले हैं।
पलकें कड़वाहट से भर उठी हैं। अंग अंग में कितनी थकान बढ़ गई है। नयन तारा को जगाकर थोड़ा सिर दबवा लिया जाए तो नींद अच्छी आएगी। ऐसा विचार तिष्यरक्षिता इस डायरी में लिख रही हैं। इसका शेष भाग हम कल करेंगे। आज के लिए इतना ही। हम सहज रूप से समझ पाए हैं कि सम्राट अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया है, वे भिक्षु बन गए हैं और सर्वत्र किस प्रकार से उनके राज्य में सभी लोग इस उत्सव के लिए आए हैं और पाटलिपुत्र का वैभव पराकाष्ठा पर चढ़ा हुआ है। लेकिन इन सब के बीच अंतःकरण में किस प्रकार की बातें तिष्यरक्षिता के मन में उठ रही हैं, उन सब बातों की, उन सब बातों में भरी हुई बेचैनी को हम समझ पाए हैं। और अब आगे हम पढ़ेंगे कल कि तिष्यरक्षिता के भाव किस प्रकार से आगे बढ़ते हैं। धन्यवाद।